नमस्कार दोस्तो आज कि इस वीडियो में हम जानेंगे कि हरियाना के अंदर नेराशरित बर्चों के लिए जो पेंशन होती है तो उसके लिए क्या-क्या डोकॉमेंट चाहिएंगे इसका कौन इसका पात्तर है कितने रुपे मिलेंगे पूरी जानकरी आपको इस वीडियो मे मिलेगी नमस्कार दोस्तो मेरा नम संजे कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल संजे टेक अप्डेट्स तो शुरू करते हैं ये वीडियो ये है पेंशन समाज न्याय तथा अधिकारिता विबाग के द्वारा बनाई जाती है निराशित बच्चों के लिए वीतिय साहिता योजना के नाम से इनकी F.A.D.C. के नाम से ये योजना है ठीक है दोस्तो तो इसकी पातरता जान लेते हैं कि इसमें कौन कौन इसके पातर हैं नमडर एक बात बच्चों की आईू 21 वरस से कम होनी चाहिए यनि कि बच्चे 21 वरस से ज़्यादा के नहीं होने चाहिए नमडर दो बात माता पिता या अभी भावक की वार्शिक आये दो लाक रुपे से अधिक नहीं होनी चाहिए नमबर तीन बात हर्याना का अधिवासी तथा निवासी होना चाहिए ठीक है नमबर च्यार बालक निमलिखित कारणों से माता पिता की सहता या देखवाल से वन्चित हो नमबर एक उसमें आता है माता पिता की मृत्व के मामले में कानूनी अभीभावक द्वारा परदान की जाने वाली साहता यानि कि अगर माता पिता की मृत्व हो जाती है तो कानूनी रूप से जो उसका गार्डियन है वो सकीम को अपलाई कर सकता है लेकिन उसकी भी आये दो लाग से ज़ादा की नहीं होनी चाहिए नमबर दो अन्तिम दो साल के लिए उसके पिता अगर बच्चे का पिता दो साल के लिए दो साल तक उसके घर से अनुफ्तित हो तो भी इस योजना का वाप अपलाई कर सकते हैं नमबर तीन माता पिता को एक वरक्ष से अधिक अवधी के लिए कारावार से दंडित किया गया हो तो भी इस योजना का अपलाई कर सकते हैं और नमबर चार विद्वा औरत भी इस सकीम को अपलाई कर सकती है माता पिता की सारीरिक या मानसिक रूप से अक्समता अगर हो तो भी इस सकीम को प्लाई किया जा सकता है यानि की माता पिता कोई भी कमाने लाइक ना हो सारीरिक रूप से और मानसिक रूप से कमजोर हो ठीक है दोस्तो उसके बाद देख लेते हैं इसमें लाब कितना मिलता है इसमें प्रिवार में सिर्फ दो बच्चों तक ही लाब दिया जाएगा पहले बच्चे को 1100 रुपिये परतीमा और दूसरे बच्चे को भी 1100 रुपिये परतीमा यहां पर 1200 लिखा है लेकिन यह सरल प क्या क्या लगेंगे इसमें आयू का सबूत बच्चों का जनम परमानपत्तर दो बच्चों तक जनम का परमानपत्तर देना जरूरी है यानि कि बच्चे की उमर 21 साल से जादा ना हो उसका प्रूफ आपको देना जरूरी है जनम परमानपत्तर जरूर अगर है तो बहुत ब गार्डियन उनकी देखबाल कर रहा है तो गार्डियन का मत दाता पचान पत्तर जरूरी चाहिए इसमें ठीक है तो नमबर तीन अगर पिता की मिर्तु हो गई है तो पिता का मिर्तु प्रवान पत्तर इसमें चाहिएगा और अधार कार्ड इसमें अगर विद्वा उर्थ है तो उसका दारकाड, बच्चों का भी दारकाड दोनों का, वो भी इसमें चाहिएगा, टिक के दोस्तों, और अभी भावक है, तो उसका भी दारकाड इसमें चाहिएगा, और एक निरासृत प्रमान बत्तर बनवाना पड़ेगा आपको एनके काई फिडविट बना लीजिएगा उसमें लिखा होना चाहिए कि जो भी कारण से ये निराशित बच्चे हैं वो कारण उसमें होना चाहिए और उसको नोटरी कलब से वेरिफाई करवा दीजिए यानि कि टाइपिंग वाला अपने आप इ ये बच्चे इसके पास रह रहे हैं अगर नहीं है सेटिफिकेट तो आप उसको भी सपत पत्तर की तरह एक टाइप करवा लिजिए और नोटरी कलब से वेरिफाई कर लिजिए कि ये बच्चे ये माता-पिता नहीं है और ये हमारे पास रहते हैं ठीक दोस्तों उसके है इसमे आप हर्यांडू मिजाइल बनवाली जीए हर्यांडूरू मिजाइल सबसे बैस रहे गा इसके लिए दोनों बच्चों का और वीदवा उर्त about का हर्यांडू मिजाईल और गाडियन नहीं तो उसका भी हर्यांडू मिजाईल ठीक दो तो उसके बाद आता है बैंग पास बुख की फोट कोपी के साथ आवेदन करता के बैंग खाते का वीवरन आता है या तो इसको माँ अवेदन कर सकती है या फिर इसका अभी भावक यानि कि उसका गार्डीन इसकोrolog अपलाई कर सकता है स्कीम को इसमें लिखा एक नोट लिखा है एदी विदवा अपने विवासे पूरव अपने पती के हरियाना एदी वासे दूसरे राज्यस से संबंद रखती है तो उसे संकलन किशी दस्तावज के मादम से 15 वर्सों से अधिक लीजिए कोई टेंशन नहीं होगी इसमें अर्यांडो मिसाल उसका बन जाएगा तो ठीक दोस्तों इस तरह से इसमें ये दस्तावेज लगेंगे और बाइस्टों रुपिये दो बच्चों तक मिलेंगे ठीक दोस्तों इस तरह से आप इसको अपलाई कर सकते हैं जो इसका और एक और इसमें एक फोर्म होता है मतलब की डी एफ हेडी सी अपलाई करने का फोर्म होता है उस फोर्म का लिंक भी मैं आपको इसमें दे दूंगा और उसको कैसे बढ़ते हो अभी देख लीजिए ये इस तरह से फोर्म होता है समाजिक नेम अधिकारिता विभाग हरियाना नेरासरित बच्चों को वीतिय साहतती आवधन पत्तर यहां पर दो बच्चों की फोटो लगेंगी दोनों बच्चों की फोटो और यहां पर आवधक की फोटो लगेंगी कोन इसको अपलाई कर रहा है मा कर रही है या उसका गार्डियन कर रहा है ठीक दोस्तों इस तरह से कि फूम को फिल करना है या पर आपकाा जिले कौनसा जिला कर रहा है। तो मा का नाम उसके पती का नाम डाल दीजिए, स्रंक्षट के बच्चोचे रिष्टा, यैनि कि अभी भावक है जो इसको अपलाई कर रहा है उसका क्या रिष्टा है इनके साथ, और उसका संपूर्ण पता जो इसको आवेदन कर रहा है, उसका संपूर्ण पता, यहाँ पर P करण क्या है यादर की बेशारा का का कारन है वह डाल डिजीए अगर विद्वाहुर्थ है तो यहां पर लिख दीजिये पती देथ और अगर मता-पिता दोनों की क्रिक देस्ट कारण डालना आपको क्यादर है उसके बाद बच्चों के नेराशितों करने का कारण यह आपने ठीक है इस जगह कम है तो अलग पन्ने पर विष्टित विविरन दें ठीक है दोस्तों स्रंक्षंग के गरीबी एका सुची शंक्या यानि की बीपिल वगएरा है या नहीं है क्या आवेदक हर्याना का राज्या का अधिवासी है या नहीं यस करना यह भी क्या आवेदक सरकारी वाग में पेंशन वगएरा तो नहीं ले रहा यस या नो डालनी है स्रंक्षंग की सभी है सादनों से वार्षिक आए इसमें वेतन सभी परकार की पेंशन पारवी पेंशन प्यार अफ विनले वाली ब्याजदर आदी सामिल है और यह धियान र जो भी रिष्टा है और निवासी हो जाएगा यहां पर अगर गाउं से रहते हैं तो आप सरपंस की मौर और अगर सहर से रहते हैं तो के मोर लगवा लीजिए यहां पर अविदक के अक्स्ता अक्सर होंगे ठीक है दोस्तों इसतरह यह सी हेंट्रवल यहां प्र मोर लगता है आप खुझ से भी इसको pra crunch कर सकते हैं शरल के इंदर से ठीक है इसस तरह से फोर मैं है यह form पर पहली वाई आया है तो उसको subscribe करना क्योंकि जितनी भी इंसे वीडियो होती है उसमें आपको knowledge वाली वीडियो होती है knowledge वाली वीडियो हमेशा boring होती है लेकिन काम की होती है दोस्तो ठीक है दोस्तो थन्याओद देखने के लिए